चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और नए क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा कुकर के साथ एक स्टोव की कुल लागत तेरह हज़ार एक सौ पच्चीस रुपये थी। कुकर को तीस परसेंट लाभ पर और स्टोव को बीस परसेंट की हानि पर बेचा गया। यदि दोनों वस्तुओं का विक्रय मूल्य समान था तो सस्ती वस्तु का लागत मूल्य क्या था, ये एग्जामिनर ने मुझसे पूछा। तो देखिए अगर इस क्वेश्चन को आप डायरेक्ट करना चाहते हैं तो देखिए एग्जामिनर ने क्या दे रखा है, ये मुझे दे रखा है टोटल का टोटल दोनों का कॉस्ट प्राइस यानी क्रय मूल्य दे रखा है, और कहता है एक को एक को तीस परसेंट के लाभ पे बेचा और दूसरे को बीस परसेंट की हानि भी बेचा। तो कुछ नहीं है, दोनों का मान लेते हैं कि भाई दोनों का जो कॉस्ट प्राइस है वो सौ था। अगर सौ था तो सौ में से अगर मैं बीस माइनस करूँ तो कितना आएगा मेरे पास, अस्सी बचेगा। तो अस्सी जो आ रहा है ना रिमेनिंग, वो क्या होगा, पहले वाले के लिए आपका सी पी होगा यानी अस्सी। और जो दूसरे वाले का दूसरे वाले का जो निकालना है, इस सौ में ये तीस जोड़ दीजिए तो यहाँ पर जो वन थर्टी आएगा ये दूसरे वाले के लिए आपका सी पी आ जाएगा। इन दोनों को अगर सोल्व करेंगे तो सोल्व करके एट और तेरह के रेशियो में आएगा। इन दोनों का प्लस करेंगे तो मेरे पास कितना आएगा आपका इक्कीस आएगा। बट एग्जामिनर कह रहा है इनके कॉस्ट प्राइस का जो सम है वो कितना है, one three one two five है। इससे इसको डिवाइड करेंगे तो डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा, सिक्स टू फाइव पे जाएगा। सिक्स टू फाइव पे जाएगा तो इससे इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये क्या होगा, पच्चीस अट्ठे दो सौ यानी कि जीरो जीरो दो बचेगा तो आठ छः अड़तालीस दो पचास यानी पाँच हज़ार रुपये। जो इसका कॉस्ट प्राइस होगा वो क्या होगा आपका पाँच हज़ार होगा, यानी कि ऑप्शन बी जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। मैंने क्या किया, इस वैल्यू को इससे डिवाइड कर लिया तो मुझे ये वैल्यू मिल गई। एक बार इसको डिटेल से देखते हैं, अगर इस तरह से नहीं करना तो इस तरह से कर सकते हैं। मान लेते हैं कि भाई एक्स जो रुपी एक्स जो है एक्स जो है वो जो बेचा है उसने वो तीस परसेंट के प्रॉफिट बेचा है, तो इसका तीस परसेंट निकाल के इसमें तीस परसेंट जोड़ूंगा तो एक सौ तीस बटे में क्या हो जाएगा आपका सौ हो जाएगा। ये इसका सेलिंग प्राइस है। और दूसरे वाले का सेलिंग प्राइस मैं मान लेता हूँ वाई है, तो वाई वाले को बेचेगा कितना, बीस परसेंट के लॉस पे, तो बीस परसेंट निकाल के बीस माइनस करूंगा तो अस्सी बटे में ये हंड्रेड आ जाएगा। इन दोनों को काटूंगा तो मेरे पास में क्या आ जाएगा, एक्स अपॉन में क्या आ जाएगा आपका वाई, और एक्स की जो वैल्यू आ जाएगी वो आठ हो जाएगी और वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी आपके पास में तेरह हो जाएगी। इन दोनों का अगर सम करूंगा तो सम कितना आएगा मेरे पास में इक्कीस, बट एग्जामिनर कह रहा है सम कितना है आपका one three one two five है। इससे इसको डिवाइड कर लेते हैं तो one three one two five divide by में इक्कीस, तो इक्कीस से भाग करेंगे तो इक्कीस पे जाएगा आपका, ये जाएगा आपका छः पे, तो छः कम छः, छः दूनी बारह, तो ये बचेगा मेरे पास में आपका कितना पाँच, ये दो तारा, इक्कीस दूनी बयालीस, बयालीस माइनस करेंगे तो ये कितना आ जाएगा मेरे पास में वन जीरो, पाँच उतारेंगे तो ये पाँच पे जाएगा, यानी कि सिक्स टू फाइव से अगर इसको मैं मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरे पास यही वैल्यू होगी। मुझे क्या चाहिए कम वाली, तो इस एट को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो मेरे को मेरा आंसर मिल जाएगा, यानी कि सिक्स टू फाइव इंटू में अगर एट करूँगा तो पच्चीस अट्ठे दो सौ होता है तो दो जीरो आएगा, दो बचेंगे आपके आठ सिंह अड़तालीस और दो पचास, यानी कि पाँच हज़ार। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा वो ऑप्शन बी आएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।